Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Theories of information processing पढ़ेंगे। तो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की थ्योरीज पढ़नी क्यों ज़रूरी है? बिकॉज जब हम इंस्ट्रक्शंस डिज़ाइन करते हैं, इंस्ट्रक्शंस मतलब जैसे जो एजुकेटर्स होते हैं, जो uh, दूसरों को कोई चीज़ एजुकेट करने के लिए कोई भी चीज़ डिज़ाइन कर रहे हैं, तो उनको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि किस तरह हमारा माइंड इंफॉर्मेशन प्रोसेस करेगा और वो इंफॉर्मेशन प्रोसेस करते के तरीके के साथ साथ किस सीक्वेंस में वो इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि जो माइंड है वो इसको इजीली प्रोसेस कर सके। दो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि कैसे माइंड प्रोसेस करता है इंफॉर्मेशन को और साथ में कैसे स्टोर करता है इंफॉर्मेशन को। और ये अगर चीज़ें हमें पता होंगी एज एन एजुकेटर या एज ए टीचर, ये जो जितने भी लोग होते हैं, जो ये आपका जैसे ये बुक जिसने डिज़ाइन की है या ये पूरा कोर्स मटेरियल जो डिज़ाइन करते हैं, इस तरह के लोग होते हैं जो लर्निंग मटेरियल जो डिज़ाइन करते हैं स्कूलों के लिए, कॉलेजेस के लिए, एजुकेटर्स होते हैं जो पढ़ाते हैं, उनको ये थ्योरीज पता होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी को वो थ्योरी को ही वो अप्लाई करके उसी तरीके से अपने इंस्ट्रक्शन के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, अपने मटेरियल में अप्लाई कर सकते हैं कि जैसे जैसे माइंड प्रोसेस करेगा, स्टोर करेगा इन्फॉर्मेशन, वैसे ही उसी तरीके से हमारा मटेरियल भी बना होना चाहिए, हमारे लेक्चर्स भी वैसे ही होने चाहिए। तो अगर हमें इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है तो स्टूडेंट्स को जिसके साथ एक एजुकेटर काम कर रहा है उसको बहुत मुश्किल है कि अपनी इंस्ट्रक्शंस उसको समझा पाना या उसको आ, अपने जो आ, तरीके उसके लर्निंग में हेल्प कर पाना किसी तरीके से। तो अगर आप चाहते हो कि आप अपनी भी लर्निंग के लिए, ऐसा नहीं है कि आप किसी स्टूडेंट के लिए ही सिर्फ आप लर्न कर रहे हो, अपनी भी लर्निंग के लिए आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि आप किस तरीके से लर्न करो, किस तरीके से आपके पढ़ने की सीक्वेंस हो जिससे आपकी जो लर्निंग है वो जल्दी हो। So it is written here that it would be almost impossible to design instruction that contributes to high level of learning and achievement. High level of learning तभी होगी जब आपकी इंस्ट्रक्शंस उसी तरीके से डिज़ाइन होंगी जैसे आपकी थ्योरीज बताती हैं, जो कि इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के बारे में हमें समझाने की कोशिश कर रही हैं। So there are lot of theories जिसमें से इन्होंने जो कुछ डिस्कस करी हैं वो है आगे जो हम पढ़ेंगे। So these theories are the means of structuring information and though that can incorporate the best of all the ideas. तो वो थ्योरीज ऐसी हैं जो एक बेस्ट आइडियाज़ आपको दे सकती हैं कि किस तरीके से हम इंफॉर्मेशन अपने माइंड में प्रोसेस करें जिससे वो ज़्यादा देर तक हमें याद रहे। So if learning is to occur, educator must ensure that information is processed in such a way that it can be retained in long term memory. तो as an educator, as an student, हमारा पर्पस यही होता है कि जो भी information we are processing, whatever information जो भी हम पढ़ रहे हैं वो हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी में रहना चाहिए। और वो अचीव करने के लिए it is very important elaboration and connection होना चाहिए लर्न मटेरियल में। जो हम पढ़ रहे हैं उससे हमारा कुछ कनेक्शन हो, हम उसको इलेबोरेट करें। और कनेक्शन किससे, जैसे हम कोई, जैसे अभी बेसिक आप जानते हो और आप एडवांस पढ़ रहे हो, तो ये कनेक्शन है दोनों के बीच का, जिससे आपको एडवांस लेवल पढ़ने में आसानी होगी। लेकिन आपका कनेक्शन नहीं है, आपको बेसिक नहीं आता है, तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी। तो एक इलेबोरेशन चाहिए, जैसे कि मैं इलेबोरेट कर रही हूँ कॉन्सेप्ट, प्लस आपका कनेक्शन चाहिए बेसिक के साथ, तो आपको चीज़ें जल्दी समझ में आएंगी और ज़्यादा देर तक आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी में रहेंगी। It has been established that the more deeply information is processed, the more connections that can be made between new information and existing memory structure. तो जितना डीपली आप इंफॉर्मेशन प्रोसेस करोगे, जितना ज़्यादा आप उसको इलेबोरेट करोगे, उतना ज़्यादा कनेक्शंस बनेंगे आपके प्रीवियसली स्टोर्ड इंफॉर्मेशन के साथ, उतनी ज़्यादा लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो चीज़ आपके रिटेन रहेगी। तो इसीलिए अगर आप किसी भी मटेरियल को मीनिंगफुल बनाना चाहते हो तो उसके लिए सबसे ज़रूरी क्या है, In order to make new material meaningful, instruction must be presented in such a way that student can easily access and connect the previous learning and experiences with the new learning. तो जब भी आप कोई नई चीज़ पढ़ते हो, अगर आपको उसको कनेक्ट करना है, अगर आप उसको लॉन्ग टर्म मेमोरी में रखना चाहते हो, याद रखना चाहते हो, तो बहुत ज़रूरी है कि उसका कनेक्शन आपकी पुरानी समझी हुई किसी चीज़ के साथ हो, तब आपको वो याद रखने में आसानी रहती है। इसके लिए हमारी जो पहली थ्योरी आ रही है वो ब्लूम्स टेक्सोनॉमी आ रही है। ब्लूम्स टेक्सोनॉमी जो है स्कूल्स में बहुत यूज़ करी जाती है। जो स्कूलों में लर्निंग मटेरियल बनते हैं स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में, वो उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो ब्लूम्स टेक्सोनॉमी फॉलो किया जाता है। और ब्लूम्स टेक्सोनॉमी क्या कहती है कि सिक्स लेवल्स होते हैं, छः लेवल होते हैं जो हमें लर्निंग मटेरियल बनाना चाहिए, उसके कुछ लेवल्स हैं और हमें बेसिक से स्टार्ट करना चाहिए। पहला लेवल क्या है? नोइंग। पहला लेवल है नोइंग। नोइंग मतलब जिसमें सिंपली एक लर्नर को सिर्फ एक चीज़ जाननी है। जैसे मैंने आपको कोई न-, नई टर्म बताई या नया नाम बताया, आपकी नोइंग चल रहा है वहाँ पे, आपका लेवल नोइंग पे है। नोइंग पे बस आप उसको जानने की कोशिश कर रहे हो और आप उसको रिमेंबर करने की कोशिश कर रहे हो। तो नोइंग को हम, अ, रिमेंबर की तरह भी लिख सकते हैं।
तो हमने नोइंग करा मतलब हमने जाना और हमने उसको याद करने की कोशिश की रिपीट करके। इसमें क्या है, इसमें इलेबोरेशन नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने सिर्फ आपको बताया, आपने उसको रिपीट करा, तो आप याद कर रहे हो, रिमेंबर कर रहे हो, लेकिन कोई इलेबोरेशन नहीं है। फिर आता है सेकंड लेवल। सेकंड लेवल में है कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन का मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग। अंडरस्टैंडिंग मीन्स आप समझने की कोशिश कर रहे हो कि जो मैं आपको बता रही हूँ उसका मतलब क्या है। इसमें आप अपने मेरी कही हुई बात को समराइज कर रहे हो, पैराफ्रेज कर रहे हो। समराइज मीन्स आप शॉर्ट में मेरे को बता के पूछ रहे हो कि आपने ये समझाया, या जैसे टीचर क्लास में खड़ा करके बोलती है कि बताओ मैंने क्या बताया अभी, तो बच्चा उसको पैराफ्रेज करता है, अपने ही टर्म्स यूज़ करके उसको दोबारा समझाता है। तो ये हो गया कॉम्प्रिहेंशन लेवल। इसमें क्या है, एक मॉडेस्ट लेवल ऑफ इलेबोरेशन है, थोड़ा सा इलेबोरेशन है। फिर उसके आगे नेक्स्ट एप्लीकेशन आता है, नेक्स्ट लेवल आता है एप्लीकेशन, जहाँ पे आप उस नॉलेज को अप्लाई करोगे, आप उस पर्टिकुलर नॉलेज को एक्चुअल में अप्लाई करके देखोगे ताकि प्रैक्टिकलिटी उसकी समझ आए, ठीक है। एंड देन अप्लाई करने के बाद क्या होगा, एनालिसिस। अप्लाई के ऊपर आता है एनालिसिस, फिर आप उसको एनालाइज करते हो। तो इसमें क्या है, इसमें एलैबोरेशन ज़्यादा होती है क्योंकि आप उसको प्रैक्टिकली यूज़ भी कर रहे हो, उस नॉलेज को अप्लाई भी कर रहे हो और आप उसको एनालाइज भी कर रहे हो। अब जब आप ये दोनों चीज़ें अपने आप से करते हो तो उसमें आपकी जो इलेबोरेशन होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, प्लस आपके जो लॉन्ग टर्म मेमोरी में स्टोरेज होती है इन्फॉर्मेशन की वो ज़्यादा होती है। तो जैसे आपको पता है कि स्कूल्स में थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स भी होते हैं, तो वो आप एक तरीके से सोच लो कि वो आपका ये वाला लेवल है। पहले आप प्रैक्टिकल की थ्योरी जब पढ़ते हो, किसी भी सब्जेक्ट की थ्योरी पढ़ते हो, तो आप उस सब्जेक्ट को रिमेंबर करने की कोशिश कर रहे हो, अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हो। जब आप उस कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकल में करते हो तो आप उसको अप्लाई करते हो और उसको आप एनालाइज करते हो। So application involve using a concept और प्रिंसिपल टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। तो हम Psychology में भी क्या करते हैं, जो भी हमारी नॉलेज है उसको अप्लाई करते हैं ताकि हम लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें, अपनी लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। Analysis involve understanding relationship among parts and how they are organised into a whole. और एनालिसिस में हम यही चीज़ समझते हैं कि वो सारी चीज़ें कैसे ऑर्गेनाइज्ड हैं आपस में। फिर आ जाता है लास्ट लेवल। लास्ट लेवल में आते हैं, लास्ट में दो लेवल्स हैं, एक है सिंथेसिस एंड दूसरा है इवैल्यूएशन। अब सिंथेसिस और इवैल्यूएशन जो दो लेवल है ना, इनके बीच में एक आर्ग्यूमेंट चल रहा है। जितने भी रिसर्चर्स हैं, कुछ कहते हैं कि सिंथेसिस ऊपर आना चाहिए, कुछ कहते हैं कि इवैल्यूएशन ऊपर आना चाहिए। मतलब कि कुछ लोग कहते हैं कि सिंथेसिस लास्ट लेवल होना चाहिए सबसे टॉप पे, और कुछ बोलते हैं कि इवैल्यूएशन लास्ट लेवल होना चाहिए सबसे टॉप पे।
तो ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दोनों ही लेवल्स बहुत कॉम्प्लेक्स है और इसमें सबसे ज़्यादा आपको इलेबोरेशन की ज़रूरत पड़ती है। सिंथेसिस का मतलब क्या है? सिंथेसिस का मतलब है कि आप सारी चीज़ों को एक साथ जोड़ के आप उसको समझने की कोशिश कर रहे हो, सारे कॉन्सेप्ट्स आपने मिला के, जैसे Psychology की सारी थ्योरीज आप एक साथ समझने की कोशिश कर रहे हो कि कॉन्सेप्ट क्या है। ऐसे ही इवैल्यूएशन में क्या है, आप इवैल्यूएट कर रहे हो, अपनी जजमेंट लगा रहे हो कि क्या सही है क्या गलत है। तो अब इसमें कुछ कहते हैं कि देखो सिंथेसिस ज़्यादा मुश्किल काम है, इसलिए इवैल्यूएशन के बाद आना चाहिए सिंथेसिस। कुछ बोल रहे हैं कि इवैल्यूएशन लास्ट में होनी चाहिए। तो इन दोनों लेवल्स को ही मैंने एक जगह लिख दिया क्योंकि इसमें ना एक को ऊपर जगह मिली है ना दूसरे को। लेकिन अगर आप NET पे देखोगे तो वैसे आपको लास्ट में, अ, क्रिएट लिखा हुआ मिलेगा। अगर हम इंटरनेट पे चेक करते हैं तो हमें लास्ट लेवल मिलता है क्रिएट लिखा हुआ। तो क्रिएट का मतलब होता है सिंथेसिस। तो मतलब जनरली ज़्यादातर लोग पहले इवैल्यूएशन लेते हैं और उसके बाद सिंथेसिस लेते हैं। So research has confirm the first four levels are indeed hierarchy. मतलब पहले चार लेवल तो ठीक है रिसर्चर कह रहे हैं, लेकिन जो लास्ट के दो लेवल हैं उनमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि पहले, अ, सिंथेसिस आना चाहिए बाद में एवेल्युएट, और कुछ बोल रहे हैं पहले इवैल्यूएशन फिर सिंथेसिस। तो ये थी ब्लूम्स की टैक्सोनॉमी जो कि बहुत ज़रूरी थी लर्निंग मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर आ जाते हैं स्टर्नबर्ग की इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच पे। स्टर्नबर्ग की इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अप्रोच जो है वो बोल रही है कि, अ, जो ब्लूम ने जैसे बोला कि हमारी लर्निंग स्टेजेस वाइज होती है, स्टर्नबर्ग की जो थ्योरी है वो कह रही है कि, अ, कंटिन्यूअस होती है, स्टेजेस नहीं होते हैं। लर्निंग जो है कंटिन्यूअस, अ, फिनोमिनन है, वो स्टेज में डिवाइडेड नहीं है, ना कि वो डिसकंटिन्यूअस स्टेजेस हैं। और इन्होंने इंटेलिजेंस के ऊपर फोकस किया हुआ है ज़्यादा स्टर्नबर्ग की, जैसे कि हमने थ्योरी भी पढ़ी है इंटेलिजेंस की। So this focus on intelligence separates his ideas from stage theory because it rejects the idea of incremental stages but rather suggests that development occurs in the same way throughout the life, differentiated only by the expertise of the learner. तो इनकी कहना ये है कि डेवलपमेंट हमेशा होती है लाइफ में, उसकी कोई स्टेजेस नहीं है। ऐसा नहीं है पहले तो आप जैसे हमने पढ़ा कि धीरे-धीरे इंक्रीज होती जा रही है डिफ़िकल्टी, जैसे ब्लूम कह रहे हैं, कह रहे हैं ऐसा नहीं है, थ्रू आउट द लाइफ, अ, वो होती है, लर्निंग होती है, और कितनी लर्निंग हो रही है वो डिपेंड करता है कि लर्नर की एक्सपर्टीज़ कितनी है, वो कितना एक्सपर्ट है नई इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने में। स्टर्नबर्ग का मॉडल चाइल्ड और एडल्ट में डिफ्रेंशिएट नहीं करता है। स्टर्नबर्ग के मॉडल के अकॉर्डिंग जो चाइल्ड है और जो एडल्ट है दोनों की लर्निंग सिमिलर टाइप से होती है। He solely, uh, he deals solely with the information processing aspects of development and does not incorporate any facets of biological development.
तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा इन्होंने फोकस किया है, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस किया है, और इनकी थ्योरी क्या है वो देख लेते हैं। Developmental changes as a result of feedback, self monitoring, automation in his theory. Intelligence, अब इन्होंने जैसे वो इंटेलिजेंस की थ्योरी हमने ऑलरेडी पढ़ी हुई है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे एक बार डिस्कस कर ले रही हूँ। इंटेलिजेंस तीन इन्होंने बोला है कि जो तीन जो होती है इंटेलिजेंस में, तीन काइंड और three kinds of information processing component है। एक है मेटा कंपोनेंट, दूसरा है परफॉर्मेंस कंपोनेंट और तीसरा है नॉलेज एक्विजिशन कंपोनेंट। अब ये देख लेते हैं आगे क्या कह रहे हैं। स्टर्नबर्ग मॉडल में ये तीनों कंपोनेंट एक साथ काम करते हैं और ये तीनों ही मिलके हमारी लर्निंग और कॉग्निटिव डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। तो पहला जो कंपोनेंट है मेटा कंपोनेंट, फर्स्ट कंपोनेंट, ये meta components are executive in nature, मतलब वो एग्जीक्यूट करते हैं किसी भी प्रोसेस को, जैसे वो गाइड करते हैं प्लानिंग में, डिसीजन मेकिंग में गाइड करते हैं, प्रॉब्लम वाली सिचुएशन में गाइड करते हैं। वो they serve to identify the problem and connected with the experiences from the past. तो जैसे कोई अपने पास्ट एक्सपीरियंस को यूज़ करके अपनी प्रेजेंट की प्रॉब्लम को अगर सॉल्व कर रहा है, तो इसका मतलब वो अपनी इंटेलिजेंस का या अपनी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में मेटा कंपोनेंट का यूज़ कर रहा है। Therefore is however no action directly related to meta components, they simply direct what actions will follow. तो यहाँ पे मेटा कंपोनेंट क्या कर रहा है, पुराने पास्ट एक्सपीरियंस को यूज़ करके अपनी नई प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश। दूसरा जो कंपोनेंट है इनकी इंटेलिजेंस में वो है परफॉर्मेंस कंपोनेंट। परफॉर्मेंस कंपोनेंट का मतलब है जो आप एक्शंस ले रहे हो, परफॉर्म कर रहे हो जो आप। So performance components are the action taken in the completion of problem solving task. जो भी आपने एक्शन लिए हैं अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, तो ये जो है मेटा कंपोनेंट्स के आगे जाके परफॉर्म करने का काम कर रहे हैं। सो, अब इसमें क्या है, जब आप परफॉर्मेंस करते हो तो आप एक चीज़ और करते हो, you weigh the merit and consequences of your action. आप उसमें ये भी फिर सोच, सोचते हो कि जो भी आप कर रहे हो उसके क्या मेरिट या डीमेरिट्स हो सकते हैं, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। और जो तीसरा कंपोनेंट इनकी थ्योरी में आ जाता है वो है knowledge acquisition component. Knowledge acquisition का मतलब है नॉलेज को गेन करना। So this type is characterized by ability to learn new information. तो कोई नई इंफॉर्मेशन को लर्न करने कर पाने की एबिलिटी को इन्होंने नाम दिया है नॉलेज एक्विजिशन कंपोनेंट। और ये ज़रूरी नहीं है कि नॉलेज एक्विजिशन से आप अपनी प्रॉब्लम को ही सॉल्व कर पाओ, ये सिर्फ इसलिए है कि आप नॉलेज को एक्वायर कर रहे हो। तो ये एक तरीके से इन्होंने इंटेलिजेंस के तीन कंपोनेंट्स बताए हैं, जिसको ये बोल रहे हैं कि हमारे ब्रेन में इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग भी इसी तरीके की होती है।
और इसी को आ, हमने जब पढ़ा था तो ट्रायआर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस हमने जब 12th में पढ़ा था तो 12th की बुक में इसको ट्रायआर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस नाम से आपको एक वीडियो में मिल जाएगा जहाँ पे मैंने इसको डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी। तो स्टर्नबर्ग की थ्योरी के बाद एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो ऊपर हमने थ्योरीज पढ़ी हैं उसके अलावा एक सोशल इंटरेक्शन का भी बहुत फ़र्क पड़ता है जो हमारी कॉग्निटिव डेवलपमेंट में इन्फ्लुएंस करता है। तो जैसे ब्रूनर और वाइगॉट्स्की का कहना है कि जो सोशल इंटरेक्शन होती है एक चाइल्ड की, उसकी जो लर्निंग होती है उसमें एक सिग्निफिकेंट अदर का रोल होता है और उसको स्कैफोल्डिंग चाहिए होती है, उसको सपोर्ट चाहिए होती है कोई चीज़ सीखने के लिए अपने केयर गिवर की, तो वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट फैक्टर है। और जो हमारी लर्निंग है या जो इंटेलिजेंस है, नॉलेज एक्विजिशन है, हर चीज़ वो हमारे सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट से जुड़ी हुई है। हमारा सोशल एनवायरनमेंट, कैसे हम एनवायरनमेंट के साथ अडेप्ट करते हैं, कैसे हम अपने, अपने आप को बेटर एनवायरनमेंट की सर्च में अपने आप को शेप करते हैं, किस तरीके से हमारी बॉडी और हमारा माइंड एडजस्ट करता है। तो इसमें सोशल फैक्टर, कल्चरल फैक्टर, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। So therefore one must discuss the social and cultural context of learning. तो यहाँ पे ये बात हो रही है कि सोशल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट को भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है जब हम लर्निंग की बात कर रहे हैं। और जैसे कि ड्रिस्कॉल यहाँ बोलते हैं कि जो एजुकेशन है ना उसको सिर्फ हम एक करिकुलम की तरह नहीं देख सकते कि आप करिकुलम बना रहे हो, इंस्ट्रक्शन दे रहे हो, रेदर इसमें हमें एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट, एक कॉन्टेक्स्ट को लेना बहुत ज़रूरी है, कल्चर को, कि कल्चर किस तरीके से हमारी लर्निंग में हमारे माइंड को शेप करता है, हमारी लर्निंग में इन्फ्लुएंस करता है, वो चीज़ इंक्लूड करना बहुत ज़रूरी है। सो, जो थ्योरीज हैं वो मोस्टली इसी अजम्पशन पे हैं that new information can most effectively learned if the material can be match to memory structure. तो ज़्यादातर तो इंफॉर्मेशन थ्योरीज यही बोलती हैं कि पहले से अगर कोई इन्फॉर्मेशन हमारे माइंड में है, अगर उससे कनेक्शन बन जाए तो नई इन्फॉर्मेशन लर्न करना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन अभी यहाँ पे ये भी बहुत ज़रूरी कम बोल रहे हैं कि ये ज़रूरी है कि आप कल्चर को और सोशल, सोशियो कल्चर बैकग्राउंड को भी साथ में लेके चलो, क्योंकि वो भी बहुत ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमारी लर्निंग को शेप अप करती है। So structural system allows for different levels of complexity of information. The formation of and continual building of the structure is critical in order for learner to process information. तो जो स्ट्रक्चर्स हैं जो हमारे माइंड में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं जिससे कनेक्शन बनता है और उसी के बेस पे हम न्यू इन्फॉर्मेशन सीखते हैं, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपका ये यूनिट ख़त्म हो रहा है। नेक्स्ट यूनिट नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching.